Lecture में मैंने बताया था कि छह केसेस होंगे concave mirror के और दो केसेस होंगे सिर्फ कॉन्वेक्स मिरर के। और ये केसेस कैसे आए, जब मैं डिस्टेंस को वेरी करूँगा कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर से तो मेरे पास में छह केसेस आएँगे concave mirror में और दो केसेस बनेंगे कॉन्वेक्स मिरर में, ठीक है। तो start so hello and welcome back to Physicher. आज हमें लेक्चर सेकंड का सेकंड पार्ट चालू करना है। इससे पहले हम दो लेक्चर ऑलरेडी कर चुके हैं। सबसे पहले लेक्चर में हमने लाइट चैप्टर चालू किया था, फिर हमने सेकंड लेक्चर में उसके फर्स्ट पार्ट में spherical mirrors चालू किए थे। फिर हमने पढ़ा था कि spherical mirrors कौन-कौन से टाइप के होते हैं। फिर हमने पढ़ा था कि जो spherical mirror होते हैं वो उनके नाम के टाइप्स पे क्या, उनके नाम के टाइप जो है वो किस तरीके से आए, उनको हमने नाम दिया था ना कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग, वो किस तरीके से आया, फिर क्या रीजन था उनके नाम देने का, ठीक है। ये सारी चीजें हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस करी थी। फिर हमने कंपोनेंट्स पढ़े थे spherical mirrors के, focus, centre of curvature, pole, principal axis, ये सारी चीजें हमने पिछले लेक्चर में कवर कर, कवर अप करी थी। और कुछ डेफिनेट डिस्टेंसेस या फिर कुछ डेफिनेट पॉइंट्स देखे थे जहाँ पे हमको पता रहेगा, या फिर जहाँ पे हमको पता रहता है कि लाइट अगर इस पॉइंट से या फिर इस प्लेस से जाएगी तो इसी एंगल पे या फिर इसी प्लेस से वापस रिफ्लेक्ट होके जाएगी, ठीक है। ये सारी चीजें पिछले लेक्चर में या फिर पिछले सेकेंड लेक्चर के फर्स्ट पार्ट में कवर अप करी थी, ठीक है। और अगर किसी ने वो लेक्चर नहीं देखा है तो यहाँ पे I card पे क्लिक करके वो लेक्चर देख सकता है। ये सेकेंड पार्ट है लेक्चर सेकंड का, ये कंटिन्यूएशन है सेकेंड लेक्चर का फर्स्ट पार्ट का, ठीक है। तो ये सेकंड लेक्चर दो पार्ट्स में कवर अप होगा। पहले पार्ट में हमने spherical mirrors चालू किया था, दूसरे पार्ट में हम spherical mirrors एंड करेंगे इमेज फॉर्मेशन से। फिर उसके बाद में थोड़ी बहुत चीजें भी है वो थर्ड लेक्चर में कवर अप होगी, ठीक है, spherical mirrors के बारे में। नाउ अब अपन स्टार्ट करते हैं कि spherical mirrors होते क्या है। Spherical mirrors तो हमने समझ लिया कि होते क्या है। अब हम देखते हैं कि ये जो कंपोनेंट्स अपन ने पढ़े थे ना, उनकी डेफिनेशन भी लिखनी पड़ेगी कि उनकी डेफिनेशन होती क्या है, उनका मतलब क्या होता है एक्चुअल में, ठीक है। तो सारे कंपोनेंट्स की अपन पहले डेफिनेशन लिखते हैं, फिर अपन जाएँगे इमेज फॉर्मेशन पे, ठीक है। Image formation by concave mirror और कॉन्वेक्स मिरर। और पिछले लेक्चर में मैंने बताया था कि छह केसेस होंगे concave mirror के और दो केसेस होंगे सिर्फ कॉन्वेक्स मिरर के। और ये केसेस कैसे आए, जब मैं डिस्टेंस को वेरी करूँगा कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर से तो मेरे पास में छह केसेस आएँगे concave mirror में और दो केसेस बनेंगे कॉन्वेक्स मिरर में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपन। Chapter tenth, light, reflection and refraction, ठीक है। सो कंपोनेंट्स क्या क्या थे, सबसे पहले मैं सारे कंपोनेंट्स लिखता हूं। सबसे पहला था मेरे पास में principal axis, principal axis, फिर मेरे पास में था centre of curvature, फिर मेरे पास में क्या था, फिर मेरे पास में था फोकल पॉइंट या फिर focus, focus या फिर फोकल पॉइंट। फिर मेरे पास में था पोल। फिर मेरे पास में क्या था, और कुछ चीज बच रही क्या, एक और चीज है, दो और चीजें हैं, रेडियस ऑफ curvature और सेंटर, सॉरी फोकल लेंथ, ठीक है। ये छह कंपोनेंट्स हैं इस सारे, अ, spherical mirrors के। तो एक एक करके अपन सारे, सारे कंपोनेंट्स की डिफाइन लिखते हैं या फिर डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक है। तो अपने पास में दो दो मिरर है, spherical mirror concave और कॉन्वेक्स। तो हर एक इसकी डेफिनेशन मिरर के हिसाब से अलग अलग होगी, ठीक है। देखो principal axis मेरे को क्या बोलती है, सबसे पहले मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक concave mirror, यहाँ पे बनाता हूँ मैं convex mirror. Principal, principal axis एक लाइन है, इमेजिनरी लाइन है जो इन मिरर्स को दो हाफ में डिवाइड करती है, ये आधा हाफ और ये आधा हाफ, ठीक है। principal axis एक इमेजिनरी लाइन है, रियल लाइफ में ऐसी लाइन नहीं होती है, मिरर के अंदर ऐसे लगा रखी होती है, ऐसी लाइन नहीं होती रियल लाइफ में, मगर ये इमेजिनरी लाइंस क्रिएट की गई है फिजिसिस्ट या फिर, अ, हायर, अ, स्टडीज करने वालों, करने वालों से, क्योंकि ये मेरे को इमेज फॉर्मेशन में बहुत हेल्प करती है, ठीक है। वो आगे अपन देखेंगे कैसे हेल्प करती है। सो principal axis ऐसी लाइन है जो इस मिरर को दो हाफ में डिवाइड करती है, ठीक है। So it is a line which divides the mirror, the spherical mirror into two halves. दो हाफ में इन spherical mirrors को डिवाइड करती वो होती है अपने पास में principal axis, ठीक है। सेकंड, centre of curvature, ये स्फीयर से बना था ना, तो ये स्फीयर का कुछ सेंटर था यहाँ पे, ये कुछ स्फीयर से बना था ना, ये इस स्फीयर से बना था और इस स्फीयर का ये सेंटर होगा मान लो, और ये भी कुछ इस, ये भी किसी स्फीयर से बना था तो ये इसका सेंटर था मान लो। तो ये क्या है, centre of curvature, मतलब इस कर्व का centre, the centre of curve is known as is center of curvature. The center of curve of the spherical mirror is known as center of curvature. इस स्फीयर का या फिर इस, अ, कर्व का जो सेंटर है वो कहलाता है centre of curvature, ठीक है। The center of the sphere, of the sphere from which the spherical mirrors were made is known as is known as centre of curvature. ठीक है, ये हो गया अपने पास में centre of curvature. अब focus या फिर फोकल पॉइंट, focus या फिर फोकल पॉइंट क्या होता है? concave mirror के लिए अगर कोई light ray parallel to principal axis होती है तो स्ट्राइक करने के बाद में कन्वर्ज होती है, और कन्वर्ज होने के बाद में सारी रे जो पैरेलल टू principal axis थी वो एक ही पॉइंट पे जाके मिलती है, उसको बोलते हैं अपन focus या फिर फोकल पॉइंट। और कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है, अगर रे पैरेलल टू principal axis है तो ये डाइवर्ज होगी और ऐसा लगेगा कि ये यहाँ से कहीं से आ रही थी सारी लाइट जो कि principal axis के पैरेलल थी, और इसको मैं बोलूंगा focus. ठीक है, इसका रियल focus होता है, इसका इमेजिनरी focus होता है। रियल क्यों? क्योंकि एक्चुअल मीटअप हो रहा है लाइट का, और यहाँ पे रियल मीटअप नहीं हो रहा, एक्चुअल मीटअप नहीं हो रहा, अपन को ऐसा लग रहा है कि लाइट वहां से आ रही थी। ठीक है, तो focus या फिर फोकल पॉइंट की कुछ डेफिनेशन ऐसी होगी कि the point, the point on principal axis, ये principal axis पे है ना point, the point on principal axis at which rays parallel to principal axis meet, meets और appears to meet, उसमें appears to meet हो रहा है ना, appears to meet is known as focus या फिर फोकल पॉइंट। ठीक है, अब आ जाओ पोल पे। पोल क्या होता है? इसको मैंने बोला था ना पोल, ये पोल था अपने पास में। तो पोल क्या है? जहां से इस मिरर में principal axis penetrate करी, जिस पॉइंट से ये principal axis उस मिरर में पेनिट्रेट करी, उसको मैं क्या बोलूंगा? प्रिंसि-, पोल, है ना। So the point at which the principal axis, principal axis penetrates the spherical mirror. ठीक है, ये मेरे पास में हो गया पोल। ठीक है, अब रेडियस ऑफ curvature क्या हुआ? The radius of sphere from which the this, this spherical mirror was made, या फिर the distance from pole to the center of curvature is known as radius of curvature. क्योंकि यहां से यहां तक ये सर्कमफेरेंस है ना स्फीयर की, तो अगर ये स्फीयर होता तो मैं क्या बोलता? Centre of sphere, radius of sphere. और ये क्योंकि ये अपने पास में कर्व है तो मैं क्या बोलूंगा? रेडियस ऑफ curvature, इसकी ये रेडियस है यहां से यहां तक की। ठीक है, so the distance from pole from pole to the centre of curvature is known as radius of curvature. अब फोकल लेंथ क्या होगी? The distance from pole towards from the focal point, the distance from pole to the focal point is known as अपने पास में फोकल लेंथ, ठीक है। उधर भी वही है, the distance from pole from the focal point is known as focal length. The distance from the pole to the focal point, focal point या फिर focus is known as अपने पास में क्या आता है, फोकल लेंथ आती है, ठीक है। तो ये सारे कंपोनेंट्स है अपने पास में spherical mirror के लिए। अब ये कंपोनेंट डिस्कस क्यों कर रहे हैं, ताकि मेरे को इमेज फॉर्मेशन में बहुत सहूलियत मिले या फिर बहुत इजी से मैं इमेज फॉर्मेशन कर सकूँ अगर मैं डिस्टेंस को वेरी करूंगा, ठीक है। प-, पिछले टॉपिक में या फिर पिछले लेक्चर में मैंने बताया था ना, रे अगर पैरेलल टू principal axis जाती है तो focus से जाती है, centre of curvature से जाती है तो पीछे वापस रिट्रेस कर लेती है, अगर पोल से जाती है तो सेम एंगल पे रिफ्लेक्ट होती है। तो ये सारी चीजें मेरे को कहाँ से मिली, जब मैंने इन कंपोनेंट्स को डिस्क्राइब किया। अगर ये डिस्क्राइब नहीं करता तो मेरे को कैसे पता चलता, मैंने डिस्क्राइब किया तब मेरे को पता चला ना कि अगर ये है तो मेरे पास में ऐसा ऐसा होगा, ठीक है। तो ये कंपोनेंट डिस्कस करना है, फिर कंपोनेंट बताना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो अब अपन चलते हैं image formation, image formation by spherical mirror. Spherical mirror से इमेज फॉर्मेशन देखेंगे। अगर मैं डिस्टेंस को वेरी करूंगा spherical mirror से तो डिस्टेंसेस के साथ साथ में मेरे पास में इमेज का, इमेज की हाइट, विड्थ, लेंथ या फिर नेचर कैसा कैसा बनेगा, ठीक है। सबसे पहले अपन लेते हैं concave mirror, क्योंकि छह केसेस है जिसमें ज्यादा वेराइटी होती है उसको पहले दिखा, देखा जाता है। Image formation by concave mirror. अब ये छह केसेस होंगे कौन कौन से, छह केसेस जो मैंने बताया ना वो होंगे कौन कौन से। सबसे पहले मैं concave mirror बनाता हूँ। यहाँ पे ये रहा अपने पास में concave mirror. अब ये रही इसकी principal axis, ये रहा पोल, ठीक है, ये रहा पोल और ये कुछ सेंटर होगा मान लो, और ये अपने पास में आ गया focus, ठीक है। नाउ अब मैं क्या क्या करूंगा, मेरे को छह केसेस कौन कौन से चाहिए। जब मैं एक तो बहुत दूर रखूंगा, बहुत दूर मतलब infinity पे, infinity बहुत दूर होता है, फिर मैं रखूंगा infinity और centre of curvature के बीच में, यहाँ पे कहीं पे एक मैंने बहुत दूर रखा, फिर मैंने infinity और centre of curvature के बीच में रखा, एक मैंने सेंट-, अ, centre of curvature पे रखा, फिर मैंने centre of curvature और focus पे के बीच में रखा, फिर मैंने focus पे रखा और फिर मैंने फोकल फोकल पॉइंट और focus या फिर पोल के बीच में रख, पोल को पोल के बीच में रखा, ठीक है। तो ये सारे मेरे पास में छह केसेस बनेंगे, one two three four five six, six cases मेरे पास में है concave mirror के लिए, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं पीछे लेके जाऊंगा तो मैं देखूंगा कि जो इमेज बन रही है मेरे पास में कैसी बनेगी, ठीक है। तो सबसे पहला केस लेते हैं अपन, जब इस ऑब्जेक्ट को रखते हैं अपन infinity पे, एट infinity, infinity को कुछ ऐसे डिनोट करते हैं, ठीक है। वापस से अपना concave mirror ले आता हूं मैं, ये अपना concave mirror, ये उसकी principal axis, ये उसका पोल, ठीक है, ये इसका centre of curvature, ठीक है, centre of curvature, और ये इसका focus, ठीक है। अभी मैंने बीच में क्यों बनाया focus, इन दोनों के बीच में क्यों बनाया, क्योंकि ये होगी रेडियस, ठीक है, ये होगी रेडियस, और इसको मैं बोलूंगा फोकल लेंथ, जिसको मैं छोटे एफ से, इस एफ से डिनोट करता हूँ, इसको मैं आर से डिनोट करता हूँ। और एक रिलेशन होता है r is equals to two F या फिर f is equals to r upon two, ये तो ये रेडियस का हाफ है, इसलिए मैंने बीच में बनाया, ठीक है। अब ये रिलेशन भी मैं अगले लेक्चर में आपको प्रूव करके बताऊंगा कि ये रिलेशन आया कैसे, ठीक है। नाउ मैंने कहा रखा ऑब्जेक्ट को infinity पे, infinity से जो, जो भी रेज आती है वो आपस में पैरेलल होती, क्योंकि मान लो मेरे पास में infinity पे ऑब्जेक्ट था, ये सीधे सीधे आ रहा था, अगर किसी को साथ साथ में चलना है ना बहुत लंबे टाइम तक, तो आपस में पैरेलल चलना पड़ता है ना, लड़ाई झगड़े ऐसे इधर उधर नहीं होना पड़ता, तो सारी रे जो कि बहुत दूर से आएगी वो आपस में पैरेलल होगी। अब मैं इस इन रेस को principal axis के भी पैरेलल ले जा रहा हूं, क्यों? क्योंकि ताकि मेरे को इमेज फॉर्मेशन में हेल्प मिल सके, ठीक है। मेरे को तो इमेज बनानी है ना, मैं कैसे भी बनाऊं, ठीक है। नाउ जो भी ray parallel to principal axis है कहां से जाएगी? Focus से। ये रही भाई अपने पास में focus से जाती हुई, ठीक है, ये भी focus से जाएगी, ठीक है, ये भी focus पे चली गई। अब स्ट्राइक करने के बाद में मेरे पास में रिफ्लेक्टेड रे जो बनी वो मीट करी कहां पे? Focus पे। तो एक्चुअल मीटअप हुआ लाइट का और मेरे पास में एक क्लियर इमेज मिली, ठीक है, मीटअप हुआ लाइट का और जहां पे मीटअप हुआ वहां पे मेरे को क्लियर इमेज मिली। तो कहां पे बनी? Focus पे, और एक्चुअल मीटअप हुआ है तो इमेज कैसी होगी? रियल। और ऑब्जेक्ट इतना बड़ा था और इमेज कैसी बन रही है? एकदम पॉइंट साइज बन रही है मेरे पास में। तो ऑब्जेक्ट की साइज, इमेज की साइज कैसी है ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में? बहुत ही छोटी है, ठीक है। नाउ और अब इसको मैं सीधा मानू, मान लो मेरे पास में इमेज तो थी, ऑब्जेक्ट तो था सीधा, अब मैं इस इमेज को सीधा मानूं या उल्टा? ये तो बिल्कुल छोटी सी पॉइंट साइज बन रही है ना, मैं इसको सीधा मानूं या फिर उल्टा? उसके लिए एक और केस देखो, इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसके लिए मैं ऐसा करता हूँ कि मैं इसको ऐसे ले जाता हूँ। मान लो मैंने infinity पे ऐसे Object को रख रखा है, ए बी, ठीक है, ए बी लेंथ है Object की, तो जो भी रे है पैरेलल टू principal axis आ रही थी, ठीक है, ऐसे आ रही थी, और ये स्ट्राइक करने के बाद में कुछ ऐसे मिलेगी। अब ऐसे क्यों मिली? यहाँ पे अपने पास में नॉर्मल और वो जो लॉस थे ना रिफ्लेक्शन के, वो फॉलो हुए और कुछ ऐसे एंगल पे रिफ्लेक्ट हुई और अपने पास में लाइट यहाँ पे मिली, मगर ये मिलेगी भी इसी प्लेन में, जो फोकल पॉइंट का जो प्लेन है ना, इस प्लेन में मिलेगी, और इसको बोलते हैं अपन फोकल प्लेन, ठीक है। और जहाँ पे मिली वहाँ पे मेरे को एक क्लियर इमेज मिली, और कैसी मिली? इन्वर्टेड मिली, ऐसी मिल रही है ना, यहाँ पे मीटअप हो रहा है तो इसका हेड तो यहाँ पे था, तो ए डैश बी डैश मेरे पास में अगर इमेज आई तो मेरे को उल्टी इमेज मिल रही है, ठीक है। तो मेरे पास में इमेज कैसी आई? इन्वर्टेड। तो चार चीजें नेचर के बारे में, चार चीजें बता सकता हूँ मैं इस इमेज के बारे में। सबसे पहली तो कहाँ पे बन रही है? At focal point. Second, मैं पीसी को चार्ज लगा देता हूँ। सो, कहाँ पे बन रही है? फोकल पॉइंट पे बन रही है, और कैसी बन रही है? रियल बन रही है ना, एक्चुअल मीटअप हो रहा है तो रियल बन रही है। थर्ड क्या होगा? थर्ड अपने पास में क्या है? नीचे बन रही है, इन्वर्टेड बन रही है, और हाईली डिमिनिश, मतलब बहुत ही छोटी बन रही है Object के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज आई मेरे पास में जब मैंने रखा Object को infinity पे, ठीक है। सेकंड केस दे, देखते हैं अपन। सेकंड केस क्या होगा? जब मैं Object को रखूँगा infinity और centre of curvature के बीच में, ठीक है। सेकंड केस क्या होगा? जब मैं रखूँगा Object को centre of curvature और infinity के बीच में, बिटवीन सी एंड infinity, ठीक है। वापस से मैं मिरर को ले आता हूँ, ये मेरे पास में इसकी principal axis, ये इसका पोल, ये इसका फोकल पॉइंट, ये इसका centre of curvature, ठीक है। अच्छा, पिछले, पिछले वाले, पिछले वाले Object का मैं डेमोन्स्ट्रेशन बताना भूल गया, ये रहा उसका डेमोन्स्ट्रेशन। जब मैं रखता हूँ Object को infinity पे, देखो एकदम पॉइंट साइज इमेज बन रही है और वहाँ पे focus पे बन रही है, ठीक है। नाउ अब मैं बताऊँगा आपको कि जब मैं centre of curvature और infinity के बीच में Object को रखता हूँ, ठीक है। सो centre of curvature और infinity के Object के बीच में मैंने Object रखा, मान लो ए बी, ठीक है। अब मेरे को तो इमेज बनानी, तो इमेज में कैसे बनाऊँगा? दो रे ले जाऊँगा मैं इसके सिर से, ठीक है। बहुत सारी रेज जाएगी, यहाँ से भी जाएगी, यहाँ से भी जाएगी, मेरे को तो पूरी लेंथ चाहिए ना, मगर मैं इमेज फॉर्मेशन के लिए, ताकि मेरे को इमेज मिल जाए, दो ले, दो रे ले जाऊँगा इसके सर से, ठीक है। सबसे पहली मैं रे कैसे लेके जाऊँगा?
Parallel to principal axis क्यों लेके गया? क्योंकि मेरे को पता है, क्योंकि पैरेलल टू principal axis ले जाऊँगा तो focus से जाएगी, इसलिए मैंने पैरेलल टू principal axis लेके गया। तो कहाँ से जाएगी? Focus से, ठीक है। चार केसेस पढ़े थे ना अपन ने, तो चारों का यूज कर रहे हैं अपन। सेकंड में लेके जाऊँगा कहाँ से? Centre of curvature से, ठीक है। Centre of curvature से लेके गया तो वापस उसी पाथ को रिट्रेस किया और कहाँ पे मिली? Centre of curvature और focus के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास में इमेज आ गई ए डैश बी डैश, ठीक है। सो प्रॉपर्टीज क्या क्या है इस इमेज की? सबसे पहली तो रियल बन रही है, एक्चुअल मीटअप हो रहा है, और इससे थोड़ी छोटी है मतलब डिमिनिश्ड बन रही है, और कहाँ पे बन रही है? Focus और centre of curvature के बीच में बन रही है, ठीक है। सो, सबसे पहला तो between C and F, centre of curvature और focus के बीच में, ठीक है। सेकंड क्या है? रियल बन रही है। थर्ड क्या है? एक्चुअल मीटअप हो रहा है तो रियल बन रही है। थर्ड क्या क्या है? डिमिनिश बन रही है। और फोर्थ क्या है? इन्वर्टेड बन रही है, है ना, उल्टी बन रही है, इन्वर्टेड, ठीक है। अब क्या मेरे को कॉन्केव में कभी इरेक्ट इमेज मिलेगी? देखते आगे मिलती है कि नहीं मिलती है। सो, ये केस हो गया अपने पास में सेकंड, जब मैं centre of curvature और infinity के बीच में रखता हूँ। ये रहा उसका डेमोन्स्ट्रेशन, जब मैं centre of curvature और infinity के बीच में रखता हूँ, कहाँ पे इमेज बन रही है? Focus और centre of curvature के बीच में, ठीक है। अगला केस देखते हैं अपन। अगला केस कुछ मेरे पास में है जब मैं centre of curvature पे रखता हूँ, at centre of curvature at C, ठीक है। वापस से मेरा concave mirror ले आता हूँ। ये principal axis, ये पोल, ये इसका centre of curvature, ये इसका focus, ठीक है। कहाँ पे रख रखा है? Centre of curvature पे। ए बी मान लो ये ऑब्जेक्ट था, मैं एक रे कैसे लेके जाऊँगा? Parallel to principal axis, कहाँ से जाएगी? Focus से। अब मैं centre of curvature से पिछले केस में लेके गया था दूसरी रे को, मगर इस केस में मैं लेके नहीं जा सकता क्योंकि ऑब्जेक्ट ही centre of curvature पे, तो मेरे मैं रे centre of curvature से कैसे लेके जाऊं? तो एक रे मैं लेके जाऊंगा, दूसरे वाले केस को मैंने जब बताया था आपको, एक रे focus से लेके जाऊंगा तो कैसी होगी? पैरेलल टू principal axis जाएगी, ठीक है। और ये मीट होने के बाद में कुछ यहाँ पे मिलेगी, यहाँ पे, और मेरे पास में ऑब्जेक्ट आएगा A dash B dash centre of curvature पर ही। ये एरो बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी बताया था मैंने, ठीक है। Centre of curvature पर ही इमेज बन रही है और सेम साइज की बन रही है और इन्वर्टेड बन रही है और रियल बन रही है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि ये रियल बन रही है, एक्चुअल मीटअप हो रहा है रेस का। और सेकंड में बोलूंगा कहाँ बन रही है? At C, centre of curvature पे बन रही है। थर्ड क्या होगा? सेम साइज की बन रही है, सेम साइज, ठीक है। फोर्थ क्या है? इन्वर्टेड बन रही है, ठीक है, उल्टी बन रही है।
बात समझ में आई? अब ये रहा उसका Demonstration जब मैं centre of curvature पे रखता हूँ। अब मैं इन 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 सारे केसेस में लाइट को ऐसे क्यों लेके जा रहा हूँ? ऐसे ऐसे दूर से क्यों लेके जा रहा हूँ? क्योंकि मेरे पास में लेजर लाइट्स बहुत बड़ी बड़ी है। छोटे स्केल पे मैं लेजर लाइट्स को ऐसे पास पास में रख नहीं सकता, है ना? ताकि मेरे को उसके सर से लाइट लेके जानी तो मैं आगे से भी तो लेके जा सकता हूँ ना। मैंने पहले भी बताया लाइट को कोई लेना देना नहीं, लाइट कहाँ से आ रही है, यहाँ से इसका पाथ सेम है तो वो वैसे ही मानेगी या फिर वैसे ही आगे बिहेव करेगी, ठीक है ना। अब अपन देखते हैं जब मैं focus और centre of curvature के बीच में रखता हूँ, between centre of curvature and focus, ठीक है। वापस से मैं मिरर ले आता हूँ, ये मेरे पास में मिरर आ गया, ये रहे मेरे पास में पोल इसका, ये रहा इसका centre of curvature और ये रहा इसका focus, ठीक है। सो, अब मैंने कहा रखा centre of curvature और focus के बीच में, ये रहा मेरे पास में ए बी। एक रे वापस पैरेलल टू principal axis कहां से जाएगी? Focus से, ठीक है। एक रे मैं लेके जाऊंगा कुछ ऐसे, ताकि मेरे को ऐसा लगेगा कि ये ऐसे कुछ जा रही है। समझ में आई बात? तो ये रिट्रेस कर लेगी अपना बात। मैंने, मेरे को ऐसा लगा कि centre of curvature पर, पर से जा रही है, तो वापस रिट्रेस करेगी पाथ और पीछे जाके कहीं पे ये दोनों मिलेगी। मान लो यहाँ पे मिली तो मेरे पास में एक इमेज बनी इसकी यहाँ पे, ठीक है। अगर यहाँ पे बनी तो ए डैश बी डैश मेरे पास में ऐसा उल्टा बना, ठीक है। तो centre of curvature और focus के बीच में रख रहा हूं तो मेरे पास में इमेज कहाँ पे बन रही है? बियॉन्ड सी बन रही है, ठीक है। अब मैं आपको बहुत अच्छा रिलेशन बताऊंगा जब मैं इन सारे केसेस को एक साथ कंसिडर करूंगा, ठीक है। सो centre of curvature और focus के बीच में बन रही है इमेज, सॉरी इमेज ऑब्जेक्ट को मैंने रखा तो बियॉन्ड सी बन रही। तो सबसे पहले प्रॉपर्टीज कैसी है? रियल बन रही है, एक्चुअल मीटअप हो रहा है तो रियल बन रही है। कहाँ पे बन रही है? बियॉन्ड सी बन रही है। थर्ड क्या है? इन्वर्टेड बन रही है। और फोर्थ क्या है? एनलार्ज बन रही है, ठीक है। तो ये सारे चारों अपने पास में प्रॉपर्टीज आई इमेज की। ये रहा उसका Demonstration जब मैं focus और centre of curvature के बीच में रखता हूँ ऑब्जेक्ट को, ठीक है। अब, अब मैं रखता हूँ focus पे। जब मैंने focus पे रखा, between at focus, sorry at focus, जब मैंने focus पे रखा तो वापस से मैं मिरर ले आता हूँ। ये रहा मेरे पास में इसका focus, ये रहा पोल, ये रहा centre of curvature इसका, यहाँ पे कहीं पे मान लेता हूँ, और ये रहा इसका focus, ठीक है, ये रहा focus और ये रहा centre of curvature. अब मैंने Object को कहाँ रख रखा है, focus पे, ये ए और ए बी। एक रे तो पैरेलल टू principal axis कहाँ से जाएगी, कहाँ से जाएगी भैया, focus से, ठीक है। और अब मैं दो चीजें कर सकता हूँ यहाँ पे, एक तो मैं पहले वाले केस की तरह लेके चला जाऊं, ऐसे के ऐसे कुछ ऐसे, ठीक है, वापस रिट्रेस कर लेगी, और एक मैं ऐसे लेके जा सकता हूँ। रे तो मैं कोई सी भी ले सकता हूँ ना, बहुत सारी रेज आएगी, एक मैं ऐसे ले सकता हूँ। तो दोनों केस में देखो रे तीनों आपस में पैरेलल है, ठीक है, तो आगे कहीं पे जाके मिलेगी, मतलब पैरेलल है तो आपस में जाके कहीं पे infinity पे मिलेगी, ठीक है। सो, अगर मैं focus पे रखता हूँ तो मेरे पास में इमेज कहाँ पे बनेगी, बहुत ही दूर, मान लो कहीं यहाँ पे infinity पे, ठीक है, और साइज बहुत बड़ा होगा। अपने पास में infinity पे भी तो था Object, जब मैंने इमेज Object की साइज बहुत बड़ी बोली थी तो इमेज की साइज भी बहुत बड़ी होगी, तो रियल तो हो रही है ना, क्योंकि एक्चुअल मीटअप तो हो रहा है, infinity पे जाके भी होगा, मगर होगा तो सही। तो इमेज कैसी बन रही है, रियल बन रही है। कहाँ पे बन रही है, एट infinity बन रही है। कैसी बन रही है, रियल बन रही, सॉरी इन्वर्टेड बन रही है और एनलार्ज बन रही है, ठीक है, हाईली या फिर हाईली एनलार्ज, ठीक है। तो ये चारों प्रॉपर्टीज है अपने पास में जब मैं focus पे रखता हूँ। ये रहा उसका Demonstration जब मैं focus पे रखता हूँ Object को, ठीक है। अब लास्ट केस देखते हैं अपन जब मैं focus और पोल के बीच में रखता हूँ Object को। शायद से लास्ट टॉपिक रहेगा इस चैप्टर, सॉरी इस Lecture का, क्योंकि लेंथ ऑफ Lecture बहुत बड़ी हो चुकी है, I guess 42 minutes हो चुके हैं। सो, कहाँ पे रखा मैंने last case, at between focus and pole, ठीक है। वापस से मैं मिरर ले आता हूँ, ये रहा focus और ये रहा पोल, सॉरी ये रहा centre of curvature, ये रहा focus और ये रहा पोल। और Object कहाँ रख रखा है मैंने, focus और पोल के बीच में। मान लो ये ए बी था, ठीक है। एक रे पैरेलल टू principal axis, हर एक केस में मैं यही कर रहा हूँ, कहाँ से जाएगी, focus से, ठीक है। और दो केस वापस से मैं कंसिडर कर सकता हूँ कि एक रे मैंने ऐसे डाल दी, वो ऐसे जा रही थी, और एक रे मैंने कुछ ऐसे डाल दी, ठीक है। तो ये Reflection के बाद में डाइवर्ज हो रही, तो डाइवर्ज रे कभी मिल नहीं सकती, क्योंकि आगे डाइवर्ज होगी तो और सेपरेट हो जाएगी ना। तो ये आगे कहीं जाके ऐसा लगेगा कि आगे से कहीं आ रही थी, तो मेरे पास में इमेज ऐसा लगेगा मेरे को कि आगे कहीं पे बन रही थी। तो मेरे पास में इमेज यहाँ पे आ गई ए डैश बी डैश। और पहली बार एक्चुअल मीटअप नहीं हुआ concave mirror के केस में, मतलब कि अपने पास में इमेज कैसी आई, और रियल का उल्टा क्या होता है, वर्चुअल।
ठीक है, और इससे बड़ी बन रही है तो एनलार्ज्ड, और कहाँ पे बन रही है, बिहाइंड द मिरर। और कैसी बन रही है, इरेक्ट बन रही है। पहला केस था जब मेरे पास में इरेक्ट बनी, तो मैं एक रिलेशन निकाल सकता हूँ, वर्चुअल के साथ में इरेक्ट फ्री आता है, रियल के साथ में इन्वर्टेड फ्री आता है और, अ, वर्चुअल के साथ में इरेक्ट फ्री आता है। ये बहुत हेल्प करता है अपने, अपने, अ, अपने को कॉन्वेक्स मिरर के केस में भी, ठीक है। तो ये छह केसेस थे अपने पास में कॉन्केव और कॉन्वे-, concave mirror के, ठीक है। तो मैं छह केसेस वापस से बना देता हूँ आपके सामने, ताकि मेरे को, मैं आपको एक, अ, रिलेशन या फिर एक जादू बता सकूँ, ठीक है। मैं छह मिरर बना देता हूँ वापस, ये छह मिरर, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये और एक ये। अच्छा, पिछले वाले का डेमोन्स्ट्रेशन ये रहा जब मैं focus और पोल के बीच में रखता हूँ, ठीक है। तो अपने पास में आगे कहीं पे जाके मिलेगी, देखो डाइवर्ज हो रही है ना रेस। तो अब अपन देखते हैं छह केसेस जब मैं अलग-अलग डिस्टेंसेस पे रख रहा था। ये रहा इसका पोल, ये centre of curvature, ये focus, ये पोल, ये centre of curvature, ये focus, ये पोल, ये centre of curvature, ये focus. बहुत बोर कर रहा हूँ ना मैं। ये centre of curvature, ये focus, ये पोल, ये centre of curvature, ये focus, ये पोल। गाना बना देंगे अपन ऐसा। ये centre of curvature, ये focus और ये पोल, ठीक है। सबसे पहले मैंने कहा रखा था एट infinity, ठीक है। infinity पे कहाँ से रेस पैरेलल आ रही थी और मीट होने के बाद में कहीं पे यहाँ पे मिल रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे मिली और मान लो ऐसी इन्वर्टेड मिली जब मैंने टिल्ट कर दिया था थोड़ा सा, ठीक है। एरो बना देता हूँ मैं, ठीक है, नहीं तो आप मेरे भी नंबर काट दोगे। सो, अगले केस में मैंने कहा रखा था, ये रहा अपने पास में फर्स्ट केस। सेकेंड केस मैंने रखा था between infinity and सी, यहाँ पे कहीं पे Object रखा था और रे पैरेलल टू principal axis जाके ऐसे जाएगी और ऐसे जाके वापस रिट्रेस कर लेगी अपना पाथ। तो यहाँ पे इमेज बन रही थी, ठीक है, ए डैश बी डैश, ठीक है। थर्ड केस क्या था? थर्ड केस था अपने पास में एट centre of curvature, ठीक है, एट centre of curvature यहाँ पे रखी थी इमेज ए बी यहाँ से parallel to principal axis focus से, और ये focus से जाती हुई तो इधर बनी मेरे पास में इमेज, ठीक है, ए डैश बी डैश, ठीक है। यहाँ पे फोर्थ केस देखो, सॉरी सॉरी हाँ फोर्थ केस देखो, between focus and centre of curvature, between focus and centre of curvature, parallel to principal axis कहाँ से जाएगी, focus से, और ये जाएगी अपने पास में focus से जाएगी तो पैरेलल टू principal axis हो जाएगी, तो इमेज बनी मेरे पास में ए डैश बी डैश, ठीक है, बियॉन्ड सी। और फिफ्थ केस मेरे पास में कहा था एट focus, ठीक है, तो एट focus पे मैंने इमेज को रखा, Object को रखा, तो A B parallel to principal axis focus से, और एक और ऐसा कर सकता हूँ या फिर वैसा कर सकता हूँ, तो मैं एक करके बता रहा हूँ आपको, या फिर दोनों कर देता हूँ, ऐसा कुछ, ठीक है। तो infinity पे कहीं पे जाके मिलेगी। और यहाँ पे लास्ट केस था अपने पास में, fifth sixth case at between focus and pole, यहाँ पे इमेज ऐसे जाके ऐसे, सॉरी ऐसे जाके focus से, और यहाँ पे एक ऐसा कर सकता हूँ मैं, ये डाइवर्ज हो जाएगी और आगे जाके कहीं पे मिलेगी तो मेरे को इमेज मिलेगी behind the mirror, A dash B dash, ठीक है। सो ये छह केसेस थे अपने पास में concave mirror के। अब ध्यान से देखो, एक इसको देखो, थर्ड फर्स्ट केस को और फिफ्थ केस को। जब मैं infinity पे रखता हूँ तो कहाँ पे मिलती है, focus पे, और जब मैं focus पे रखता हूँ तो कहाँ पे मिलती है, infinity पे। दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट केस है। अब अब आप सेकंड केस देखो, सेकंड केस में जब मैं centre of curvature के बियॉन्ड रखता हूँ तो मेरे पास में कहाँ मिलती है, सी और एफ के बीच में। जब मैं सी और एफ के बीच में रखता हूँ तो centre of curvature के बियॉन्ड मिलती है। ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट। तो, तो ये जादू मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये एक दूसरे के ऑपोजिट है। एक जादू और बताऊंगा जब अपन, जब अपन Refraction पढ़ेंगे, ठीक है। ये सारे छह केसेस थे अपने पास में जब मैं रखता हूँ Object को, डिस्टेंस वेरी करता हूँ कॉनकेव और concave mirror में, ठीक है। तो ये छह केसेस थे। अब अगले lecture में ये पार्ट सेकंड है, सेकंड lecture का पार्ट थर्ड भी आएगा बहुत जल्द, जिसमें अपन कॉन्वेक्स मिरर को कंप्लीट करके इस, इस सेकंड lecture को रैप अप करेंगे, ठीक है। अभी सेकंड lecture रिमेनिंग है, सो बहुत जल्द आएगा वो भी lecture. तब तक के लिए अच्छा लगा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लगा हो तो भी अच्छी बात है। Bye bye.